आज हमारे देश ने एक ऐसे महान व्यक्तित्व वाले और दूरदृष्टि रखने वाले व्यक्ति को खो दिया है जिसका 140 करोड़ जनता में कोई भी विरोधी नहीं है, क्योंकि इन्होंने देश को इतना जबरदस्त योगदान दिया है कि इनको तो भुलाया जा सकता है, लेकिन इनके द्वारा किए गए काम, इनके विचार और इनका दूरदृष्टि सोच रखने वाले विजन को कभी भी नहीं भुलाया जा सकता है। आज तमाम बड़ी हस्तियां आज इनके याद में, इनके सम्मान में कुछ ना कुछ कोटेशन पेश किए जा रही है। तो आज हम इसी सेशन पर बात करेंगे ratan tata जी के बारे में, जिनका आज जो है 9 अक्टूबर को निधन हो गया है ना। मन में बहुत सारे लोग को सवाल ये भी चल रहा है कि आखिर इतने बड़े संपत्ति का जो मालिक होगा वो कौन होगा, टाटा ग्रुप समूह के उत्तराधिकारी कौन होगा, है ना, कितनी इनकी कंपनियां हैं, क्या बिजनेस मॉडल है, सभी चीजों पर आज हम चर्चा करने वाले हैं, है ना। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इनके द्वारा कहे गए कुछ कोटेशन जो कि आज के पीढ़ी और आने वाले पीढ़ी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। पहला कोटेशन ये है कि मैं सही फैसले लेने में विश्वास नहीं करता, मैं जो फैसला ले लेता हूं उसको ही सही साबित कर देता हूं। यह कोटेशन ratan tata का है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो फैसला ले नहीं ले, रिस्क ले नहीं ले, और ले लेते हैं तो फिर उसके बाद कहते हैं कि ये तो फैसला हम गलत साबित हो गया मेरा, इसी में उलझन में वो रहते हैं। लेकिन ये कोटेशन जो है युवाओं को थोड़ा सा मोटिवेट कर सकता है, सिर्फ ये कि फैसला आप जो ले लिए तो ले लिए, उसी को सही साबित करने के लिए जी जान से लगना पड़ेगा, है ना। बढ़िया कोटेशन है। दूसरा कोटेशन यह है कि किसी भी बड़ी सफलता के लिए समय देना पड़ेगा आपको, धैर्य आपके पास चाहिए और सा-, साधन भी आपको चाहिए, है ना। बहुत सारे लोग के पास समय भी है, धैर्य भी है, लेकिन साधन नहीं है, तो इसके वजह से वो पिछड़ जाते हैं। कुछ लोगों के पास समय साधन दोनों है लेकिन धैर्य नहीं है, जिस वजह से पिछड़ जाते हैं। किसी के पास धैर्य है लेकिन समय जो है बहुत उनके पास कम बचा है, या समय वो देना नहीं चाहते किसी कामों में, तो इन सब के वजह से वो भी पिछड़ जाते हैं। तो ये कोटेशन बढ़िया लाइन है आपका। यहां पर ध्यान दीजिए, वो कह रहे हैं कि आपको यदि कोई काम करते हुए कम पेमेंट मिलेगा तो आप उसके बारे में मत सोचिए। कोई रातों रात जो है प्रेसिडेंट नहीं बनता है या बड़े पोस्ट पर रातों रात कोई नहीं जानता, उसके लिए अथक मेहनत करना पड़ता है। क्लियर है? आजकल क्या हो गया कि लोग एक दिन में एट सफलता उनको चाहते हैं, है ना। जैसे एक दिन में देखिए रानू मंडल जो है सफल हुई थी, खत्म हो गई मिनटों में। तो सफलता ये चाहिए, यदि आपको लॉन्ग टर्म में सफलता चाहिए, लंबे बढ़िया सफलता चाहिए, तो इसके लिए अथक मेहनत और समय देना पड़ेगा, है ना। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो रातों रात जो है चमकते हैं और खत्म हो जाते हैं, है ना। बढ़िया। अगला कोटेशन ये है कि अच्छाई अच्छाई पढ़ाई, अच्छा पढ़ने वाले लोग, है ना, और मेहनत करने वाले लोग को कभी भी मत चिढ़ाइए, क्योंकि बाजी कभी भी पलट सकता है। एक समय ऐसा भी आ जाएगा कि आपको उनके नीचे काम करना पड़ता है, है ना। अभी आपको लगता होगा कि आप बड़े पोस्ट पर हैं, आपको सफलता मिल गया या आप सक्सेसफुल हो गए, और आपको लगता है कि वो व्यक्ति अगला अभी तक पढ़िए रहा है, मेहनत कर रहा है, वो सफल नहीं होगा, तो आप उनको मत चिढ़ाइए, समय कभी भी पलट सकता है। ये कोटेशन इनका है, तो बढ़िया है, है ना। अब देखिए, सबसे पहले हम समझते हैं कि टाटा समूह की कितनी कंपनियां हैं। ऐसे देखोगे तो टोटल छियानवे कंपनियां हैं, जिसमें टोटल 26 कंपनियां जो है शेयर में लिस्टेड है। अभी इन्होंने हर एक वर्ग को टारगेट किया, चाहे तो आपका फाइनेंस हो, ऑटोमोबाइल हो, टेलीकॉम मीडिया हो, लाइफस्टाइल हो, फूड हो, है ना, टेक्नोलॉजी हो, रिटेल हो, ट्रेवल हो, इंफ्रा, मेटल, एरोस्पेस, सभी विभाग को इन्होंने टारगेट किया। केवल केवल विदेशी कंपनियां भारत में आके अपनी धाक को नहीं जमा पाए, उसको रोकने के लिए इन्होंने सभी सेक्टर में जो है अपना हथकंडा आजमाया और लगभग लगभग जो है इसमें वो सक्सेस भी है, है ना। जैसे आप देखिएगा यहां पर आपका ऑटोमोबाइल में तो जो बड़े लोग हैं उनको भी टारगेट किया ऑटोमोबाइल में, और छोटे जो लोग हैं उनको उनके लिए भी व्यवस्था किया। जैसे नैनो लाए थे, जो कि बाद में तो फ्लॉप ही हो गया, है ना। छोटे छोटे जो है और छोटे जो वर्ग है उनके उनके लिए भी जो है ऑटोमोबाइल की व्यवस्था किए, छोटे कार की भी व्यवस्था किए, मिडिल रेंज की भी कार व्यवस्था किए। अब कुछ लोग बड़े लोग जो है वो छोटे कार की तरफ नहीं जाते थे, तो उनके लिए जो है लैंड रोवर आया, जगुआर आया, ऐसे ऐसे कार भी लेके आए कि आप बड़े लोग हैं तो आप इस फॉर्मेट में आ जाइए। मतलब छोटे बड़े सभी, मिडिल, गरीब, बड़े, सबको टारगेट किए अपने कंपनियों के माध्यम से। टेलीकॉम में आ गए कि यहाँ पर कोई विदेशी कंपनियां जो है अपना पैठ नहीं जमा पाए, है ना, उनको तोड़ने के लिए फिर अपना पहचान बनाने के लिए इसमें आए। यहाँ पर लाइफ स्टाइल में भी सारे कंपनियां लेके आए, टाइटन आ जाए। युवाओं को टारगेट करने के लिए इन्होंने फास्ट ट्रैक को भी लेके आया, है ना। यहाँ पर विदेशी कंपनी अपनी धाक न जमा पाए, तो इन्होंने अपने कंपनियों के माध्यम से काफी ज्यादा योगदान दिया है भारत में, है ना। अब ध्यान दीजिएगा, अब सवाल यह बनता है कि इनका उत्तराधिकारी कौन हो सकता है। ध्यान दो, कुछ बैकग्राउंड समझते हैं। यहां पर टाटा समूह की स्थापना जो किए थे वो थे जमशेद जी टाटा, जमशेद जी टाटा इन्होंने किए थे। इनके दो पुत्र है ना, दोराबजी टाटा और रतन जी टाटा, है ना। इनकी पत्नी का नाम धनुबाई टाटा, है ना।
धनुभाई टाटा। इसके बाद रतन जी टाटा, है ना, रतन जी टाटा, रतन जी टाटा के दो पुत्र, नवल टाटा और जे आर डी टाटा, है ना। नवल जी टाटा के पत्नी का नाम था सिमोन टाटा और एक और नाम था सुनी टाटा, दो शादियां थी इनकी, है ना। और जे आर डी टाटा जो है यहाँ पर शादी उदी नहीं किए थे, इनका खत्म है कहानी, ठीक है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, नवल टाटा, यहां पर जो है, जो नवल टाटा की पत्नी थी सिमोन टाटा, इनके पुत्र के जो नाम था नोयल टाटा, है ना, अभी जिंदा है ये। नोयल टाटा के तीन मतलब संतान हो गए, दो बेटी है आपका, एक का नाम है लीह टाटा और माया टाटा और नोएल टाटा, है ना। और यहां पर ध्यान दीजिएगा, और ये जो नवल टाटा है इनको एक और आए थे यहां पर जिमी टाटा, है ना, जिमी टाटा, इनके दो पुत्र थे जिमी टाटा और ratan tata. तो इनके बाद उत्तराधिकारी जो बने ratan tata बने। अब जिमी टाटा भी नहीं है और जे आर डी टाटा भी नहीं है, लेकिन अब ratan tata भी आज इनका मृत्यु हो गया। अब बच गए नोयल टाटा, नोवल, नोआइल टाटा और माया टाटा और लीह टाटा, है ना। अब यही चार लोग में जो है उत्तराधिकारी के फाइट जो है शुरू हो गया। फाइट क्या है, ये सब एक ही परिवार में है। तो आ, जो टाटा समूह है इसके पॉलिसी के अनुसार जो है आ, कोई कोई व्यक्ति, है ना, टाटा परिवार से ही कोई व्यक्ति उत्तराधिकारी हो सकता है। फिलहाल ratan tata जो है साइरस मिस्त्री को जो है आप घोषित किए थे अपना उत्तराधिकारी, लेकिन उनका कार एक्सीडेंट में मृत्यु हो गया, तो फिर ये लोग जो है अभी इसके उत्तराधिकारी के रेस में है। फिलहाल अभी जो है इनके सौतेले भाई जो है ratan tata के नोयल टाटा, ये उत्तराधिकारी के रेस में प्रथम स्थान पर, उसके बाद इनकी संतान भी है। देखते हैं आगे क्या होता है, है ना। आगे की कहानी देख लो। यहाँ पे अठारह सौ अड़सठ में जो है टाटा का नींव रखा जाता है। ये जो कंपनी है आ, भारत में तो है ही है, लेकिन इसके अलावा अदर कंट्री में भी है। कुल मिला के छह महाद्वीप में सौ से अधिक कंपनियां जो है ये काम करती अलग अलग देशों में। वहां से जो पैसा का अर्निंग होता है वो अपने देश को मजबूत करने के लिए लगाया जाता है। तो ये क्या करते हैं कि यहां से जब विदेशी कुछ पैसा कंपनियां लेकर जाती अपने देश को मजबूत करने के लिए, तो ये एक ऐसी कंपनी है जो विदेशों में भी अपना व्यापार कर रही है अभी, और वहां से जो है फंड पैसा जो इकट्ठा होता है वो अपने देश को मजबूत करने में लगाया जाता है। तो ये शुरू से जो है भारत को मजबूत करने के लिए शुरू से प्रयास करते रहे, है ना। जब से देश आजाद हुआ उन्नीस सौ आपका सैंतालीस से लगे हुए, लगातार सेना हो गया, चाहे आपका उद्योग हो गया, सभी सेक्टर में जो है इन्होंने मजबूत करने के लिए काफी योगदान दिया है, है ना। शेयर में टोटल 26 कंपनियां लिस्टेड है यहाँ पर।
खास बात यह है कि अभी तक जो है इसके माध्यम से टाटा समूह में टोटल 10 लाख कर्मचारी जो है काम करते हैं, तो 10 लाख लोगों को जो है रोजगार दे चुके हैं। लगभग 400 अरब डॉलर की जो है इनकी जो है पूरे कुल संपत्ति है आपका। तो इसी के लिए उत्तराधिकारी के लिए अभी चल रहा। अभी अगर हम बात करें जीडीपी का, तो टाटा समूह का जीडीपी 2005 और 6 में जीडीपी में, भारत के जीडीपी में 2.8% योगदान होता था, लेकिन अभी जो है अभी 2024 है, अभी के योगदान की बात किया जाए तो 4 से 5% के करीब जो है योगदान है जीडीपी में टाटा समूह का, जो एक बड़ा योगदान माना जाता है यहाँ पर, है ना। बाकी इसमें विदेशी कंपनियों का छोड़ के केवल भारतीय कंपनी को, है ना। ये पांच का डाटा है कि दो लाख छियालीस हजार लोग काम करते हैं पांच में, अभी तो दस लाख के करीब यहाँ पर हो गए। टोटल छियानवे कंपनियां हैं, सात अलग अलग व्यवसायिक क्षेत्रों में ये काम करती है अभी, ठीक है। और अट्ठाईस कंपनी यहाँ पर ये ग्रुप में लिस्टेड है, क्लियर है। अब आगे देखते हैं अगला पॉइंट यहाँ पर देखो, <clears throat> सबसे ज्यादा टाटा समूह योगदान दिया है तो वो डिफेंस सेक्टर में। सेना को मजबूत करने के लिए ratan tata एकदम क्लियर विजन में काम करते थे कि हमारा भारतीय सेना बिल्कुल मजबूत होना चाहिए, है ना। हर एक तरह के उपकरण इन्होंने बनाया, चाहे तो मिसाइल हो, चाहे रडार हो, चाहे हेलीकॉप्टर हो, और चाहे तो आपका हथियार हो, किसी भी तरह के तोप हो, मिसाइल हो, कुछ भी हो, सभी तरह के क्षेत्र में जो है इन्होंने अपना भरपूर योगदान दिया, है ना। जैसे सी एक सौ तीस हरकुलस विमान था जो हर एक तरह का जो है अस्त्र शस्त्र ले जाने लाने का काम करता है पहाड़ी क्षेत्रों में, है ना। तो इसको इन्होंने बनाने के लिए अमेरिका के कंपनियों के साथ जो है अपना आ, मतलब कि साझा, मतलब सब, क्या बोलते हैं उसको, हम्म, हस्ताक्षर किया और सहयोग के माध्यम से इन्होंने ये कहा कि अपने देश में ही ये सब बनाया जाए। हर एक तरह के इन्होंने योगदान दिया, है ना। अगर बात किया जाए तो ratan tata अच्छे व्यक्तित्व वाले व्यक्ति तो थे ही, दूरविजन दृष्टि वाले व्यक्ति तो थे ही, साथ में साथ में भारत में जो है सबसे ज्यादा डोनेट करने वाले कोई व्यक्ति है तो वो है ratan tata. कोरोना काल में लगभग एक हजार करोड़ रुपया डोनेट किए थे भारत को, है ना, कि यहां से जो लोग पीड़ित है उनको हेल्प किया जाए। इनका बहुत सारा ट्रस्ट में पैसा जाता है, लगभग छियासठ परसेंट पैसा वो ट्रस्ट में जाता है कि भाई, है ना, इनके फ्री में अस्पताल है, बहुत सारे सेक्टर में इन्होंने अपना ट्रस्ट ओपन करके रखा हुआ है, है ना। ध्यान दीजिए, लगभग एवरी साल जो है ना आठ सौ के करीब रुपया जो है डोनेट कर देते हैं। दानवीरों में प्रथम स्थान पर कोई आता है तो वह है ratan tata, है ना। एजुकेशन में आपका फंडिंग करते हैं, हेल्थ में, आपका न्यूट्रिशन में, रूरल एरिया में, ग्रामीण क्षेत्र में, लाइवलीहुड में, है ना, इस तरह के सभी सेक्टर में जो है लगभग जो है ये ट्रस्ट के माध्यम से हेल्प करते हैं लोगों को, है ना। इसीलिए आज एक सौ चालीस करोड़ जनता में कोई भी इनका विरोध नहीं कर सकता है।
कोई व्यक्ति इनको आप ऐसे भी, आजकल युवा हो चाहे बुजुर्ग हो चाहे कोई भी हो, उसको प्यार हो जाता है तो प्यार में वो टूट जाता है, कोई काम करने लायक नहीं होता है, है ना। इनका प्यार चार बार हुआ, चार बार शादी का मुहूर्त निकलते निकलते रह गया, लेकिन चार बार इनका शादी नहीं हुआ, ये शादी किए ही नहीं, है ना। और उसके बाद इतने बड़े एम्पायर को खड़े कर दिए। आजकल है कि प्यार में धोखा मिला तो आपका कहानी ही मतलब साफ हो जाता है। अब जो है, अब आप कोई भी काम करने के लिए नहीं रह जाते हैं, पागल जैसा घूमते हैं, है ना। तो चार बार प्यार होने के बाद जो है इतने बड़े एम्पायर खड़ा करने वाले कोई थे तो वह है ratan tata, है ना। अब ध्यान दो, अभी आपको बताएं, अब देखो जैसे इनका मृत्यु हुआ, देहांत हुआ, तो इनके द्वारा जो 26 कंपनियां लिस्टेड है शेयर मार्केट में, वो उसमें लगातार गिरावट देखने को मिल रहा अभी, है ना। अभी एक दो दिन इस तरह से आ, गिरावट शेयर में देखने को मिलेगा, और जैसे ही इनका उत्तराधिकारी घोषित हो जाता है तो फिर ये स्टेबल हो जाएंगे सभी शेयर, है ना। अब देखो अगर डिफेंस की बात करेंगे तो आपको स्टार्टिंग बोले कि सबसे ज्यादा डिफेंस में योगदान देने वाला कोई कंपनियां है भारत में तो वह है टाटा ग्रुप, है ना। जैसे आपका चल जाओ व्हीकल बनाना है सेना के लिए बड़े बड़े, है ना, जिसमें दुश्मन का कोई भी आपका गोला बारूद का कोई असर नहीं हो, तो उस तरह से गोला बारूद बनाए इन्होंने, आपका बख्तरबंद गाड़ियां दिया, है ना। उसके बाद यहाँ पर जो है रडार सिस्टम दिए, तोप दिए, गन दिए, है ना, बहुत तरह का हैवी व्हीकल इन्होंने भारत को दिया। तो इसीलिए कहा जाता है कि इनके योगदान को सवाल ही नहीं कि भूला जा सकता है ना। तो क्लियर है, बढ़िया। तो आज के सेशन में हम लोग क्लियर किए ratan tata, है ना, के व्यक्तित्व के बारे में, उनके द्वारा बनाए गए कंपनियों के बारे में और उनके द्वारा दिए गए देश के योगदान के बारे में। क्लियर है?